motu और पतलू एक छोटे से गांव में रहते थे। दोनों के बीच में एक गहरी दोस्ती थी। वे हर काम में एक साथ थे और हमेशा एक दूसरे का सहारा बने रहते थे। एक दिन motu और पतलू गांव के पास के जंगल में घूमने गए। जंगल में घूमते हुए वे एक बहुत ही अद्भुत बगीचे में पहुंचे। वहां वे अनेक सुंदर फूलों की पूरी खेती देखने को मिली। बगीचे के कोने में एक अजीब सा प्रकार का गुलाब था, जिसकी खूबसूरती से मोहित होकर motu और पतलू उसके पास चले गए। गुलाब के पास पहुंचकर वे उसे ध्यान से देखने लगे। तभी एक जादुई संगीत की आवाज सुनाई दी। गुलाब के झूले भी आसमान में से आरंभ हो गए और वे स्वयं ही हिलने लगे। motu और पतलू हैरान रह गए। अचानक एक परी उनके सामने आई और बोली, ये गुलाब जादुई है। जब इसका पेड़ खिलता है तो इसमें जादू होता है और वह अपनी मधुर आवाज में संगीत सुनाता है और इसकी खुशबू से लोग भविष्यवाणी भी कर सकते हैं। motu और पतलू को यह सब सुनकर बहुत हैरानी हुई। उन्होंने सोचा, क्या वह इस जादुई गुलाब को अपने साथ ले जाएं? motu ने अपनी मित्रता पर भरोसा किया और फूल को अपने पैरों में दबाया। जैसे ही उन्होंने गुलाब को हाथ लगाया, वह चमक उठा और वास्तव में जादुई हो गया। गुलाब के पास से एक जादुई आवाज आई और वह कहा, मैं तुम्हें एक खास शक्ति दे रहा हूँ। इसका इस्तेमाल करके तुम अपने और अपने दोस्तों की मदद कर सकते हो। motu और पतलू ने गुलाब का जादू स्वीकार किया और उन्हें उनकी यात्रा के लिए धन्यवाद दिया। वे अब अपने नए साथी के साथ गुलाब के पास से हटे और अपने गांव की ओर चल दिए। गुलाब की खुशबू ने उन्हें खुशबू के रूप में साथ दिया और उन्हें अच्छे भविष्य की भविष्यवाणी भी की। गुलाब के संगीत ने उन्हें उत्साहित किया और उन्हें एक नया आत्मविश्वास दिया। motu और पतलू ने गुलाब का जादू अपने जीवन में बदल दिया और उन्हें नए सपनों की ओर आग्रहित किया।
And subscribe my channel for cartoon video.